फ्यूरेन की रासायनिक अभिक्रियाएं। थायोफिन व पिरोल दोनों ही की तुलना में फ्यूरेन में एरोमेटिक लक्षण कम है। इसकी कुछ प्रमुख रासायनिक अभिक्रियाएं निम्न प्रकार से हैं। पहली है योगात्मक अभिक्रियाएं। इसमें कई प्रकार की योगात्मक अभिक्रियाएं संपन्न होती हैं, जैसे कि हाइड्रोजनीकरण, ऑक्सीजन अथवा वायु के साथ क्रिया, डील्स एल्डर अभिक्रिया आदि। पहला है हाइड्रोजिनेशन। पैलेडियम अथवा रेने निकल की उपस्थिति में फ्यूरेन का जब हाइड्रोजनेशन करवाया जाता है तो एक स्थायी संतृप्त चक्रीय ईथर टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन अर्थात टीएचएफ बनता है। यह एक महत्वपूर्ण विलायक के रूप में काम में आता है। सेकंड है ऑक्सीजन अथवा वायु के साथ क्रिया। फ्यूरेन वायु में अनस्टेबल है, वे वायु की ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके ये फ्यूरेन टू फाइव परऑक्साइड बनाता है, जिसका शीघ्र ही पॉलीमराइजेशन हो जाता है। तीसरी है डील्स एल्डर अभिक्रिया। फ्यूरेन सबसे कम एरोमेटिक लक्षण दिखाता है और ये एक कॉन्जुगेटेड डाइन की भांति बिहेव करता है, अतः मैलिक एनहाइड्राइड के साथ ये वन फोर योगोत्पाद बनाता है, जो एच बी आर जैसे किसी खनिज अम्ल के साथ निर्जलीकृत होकर थैलिक एनहाइड्राइड बना लेता है। यदि फ्यूरेन में कोई इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करने वाला समूह जुड़ा हुआ हो तो यौगिक में एरोमेटिक लक्षण बढ़ जाता है, वह डील्स एल्डर अभिक्रिया संपन्न नहीं होगी। नेक्स्ट है सोडियम एसीटेट एवं ब्रोमीन की उपस्थिति में फ्यूरेन एसिटिक अम्ल के साथ भी योगात्मक अभिक्रिया करता है, जिससे two five diacetoxy two five dihydrofuran का निर्माण होता है, जो आसवन करने पर टू एसिटॉक्सीफ्यूरेन बनाता है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। जैसा कि हम जानते हैं कि फ्यूरेन में एरोमेटिक लक्षण कम हैं, अतः इसकी रिएक्टिविटी अधिक है। इसके अतिरिक्त फ्यूरेन में एक और विशेषता यह भी है कि ये सांद्र अम्लों की उपस्थिति में शीघ्रता से पॉलीमराइज हो जाते हैं। इन कारणों से इसमें इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं आसानी से संपन्न नहीं कराई जा सकती हैं। लेकिन यदि वलय में कोई माइनस आई प्रभाव डालने वाला समूह जुड़ा हुआ हो तो ये अभिक्रियाएं संपन्न हो जाती हैं। अतः फ्यूरेन की इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं कुछ विशेष परिस्थितियों में ही संपन्न की जा सकती हैं।
इसकी कुछ प्रमुख इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं निम्न प्रकार से है। पहली है फ्यूरेन एसिटल नाइट्राइड के साथ अभिक्रिया करके टू नाइट्रोफ्यूरेन बनाता है। सेकंड है पिरिडीन व सल्फर ट्राइऑक्साइड SO3 के साथ फ्यूरेन क्रिया करके फ्यूरेन टू सल्फोनिक अम्ल बनाता है। थर्ड है फ्यूरेन की हैलोजनों के साथ क्रिया तो हो जाती है, लेकिन बने हुए हैलोजन अम्लों में इसका पॉलीमराइजेशन हो जाता है, जिससे वांछित उत्पाद नहीं बन पाता। अतः ब्रोमिनेशन के लिए हम उसके तीव्र माइनस आई प्रभाव वाले समूह युक्त व्युत्पन्न फ्यूरिक अम्ल का ब्रोमिनेशन करवाकर फिर उसका विकार्बोक्सिलीकरण करते हैं, जिससे हमें टू ब्रोमोफ्यूरेन प्राप्त होता है। यदि फ्यूरेन की क्रिया क्लोरीन के साथ माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर संपन्न करवाई जाए तो मुख्य उत्पाद के रूप में टू फाइव डाइक्लोरोफ्यूरेन प्राप्त होता है। फोर्थ है, जब फ्यूरेन की रिएक्शन हाइड्रोजन साइनाइड व हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ करवाई जाती है तो फरफ्यूरेल बनता है। इसे हम गैटरमैन कोच अभिक्रिया कहते हैं। अमोनिया के साथ गर्म करने के ऊपर यह हाइड्रोफ्यूरेमाइड बनाता है। फिफ्थ है, एल्यूमिनियम क्लोराइड फ्यूरेन वलय पर आक्रमण करता है। अतः फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया को स्टेनिक क्लोराइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में संपन्न किया जा सकता है। इस परिस्थिति में भी केवल एसिलीकरण ही संभव है, एल्किलीकरण नहीं। एल्कीकरण की क्रिया में फ्यूरेन का पॉलीमराइजेशन हो जाता है। फ्रीडल क्राफ्ट एसिलीकरण के लिए ईथर व बोरोन ट्राइफ्लोराइड संकुल की उपस्थिति में एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ क्रिया करवाने के ऊपर टू एसिल व्युत्पन्न की अच्छी लब्धि प्राप्त होती है। फ्यूरेन का मरकरीकरण बड़ी आसानी से हो जाता है। जब जलीय सोडियम एसीटेट में इसकी क्रिया मर्क्यूरिक क्लोराइड के साथ करवाई जाती है तो स्थिति दो पर मरकरीकरण हो जाता है। क्योंकि मरकरी समूह को ब्रोमीन अथवा आयोडीन अथवा एसिल समूह के साथ आसानी से प्रतिस्थापित किया जा सकता है, अतः मरकरी यौगिकों को महत्वपूर्ण इंटरमीडिएट के रूप में माना जा सकता है। नेक्स्ट है, फ्यूरेन की एन ब्यूटिल लिथियम के साथ भी शीघ्रता से अभिक्रिया होती है और टू लिथियम डेरिवेटिव बनता है। ये कार्ब लिथियम यौगिक कई महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं देता है। उदाहरण के लिए ये कार्बन डाइसल्फाइड के साथ फ्यूरिक अम्ल बनाता है। नेक्स्ट है, जब क्षार की उपस्थिति में इसकी डाई एजोनियम लवण के साथ क्रिया करवाई जाती है तो गॉम्बर्ग रिएक्शन संपन्न होती है और टू एरिल व्युत्पन्न बनता है।
फॉर्मल्डिहाइड या किसी अन्य एल्डिहाइड और किसी सेकेंडरी एमीन के साथ ये मानिश अभिक्रिया संपन्न करता है और डाई मेथिल अमीनो एथिल फ्यूरेन बनता है। उचित अभिकर्मक के साथ एवं उचित परिस्थितियों में इसे थायोफिन अथवा पिरोल भी बनाया जा सकता है। उचित परिस्थितियों में फ्यूरेन की वलय टूट जाती है और वन फोर डाई ऑक्सो यौगिक बनते हैं।